Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, मेरे पास कईयों के कमेंट आते हैं कि हमारी कटिंग सक्सेसफुल नहीं हो पाती है। तो इस वीडियो में बहुत सारे प्लांट्स की कटिंग ग्रो करूंगी, मिट्टी कैसे तैयार करनी है और कैसे आपको कटिंग लगानी है, इसमें सभी कुछ आपके साथ एक्सप्लेन करने वाली हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, इसलिए पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। तो फर्स्ट तो आप मेरे सामने देख रहे हो विंका प्लांट। विंका प्लांट के ऊपर बीज भी बनता है, आप इसे बीज से और कटिंग से इजी तैयार कर सकते हो। अभी जैसे बरसात का सीज़न चल रहा है तो इस बारिश का पानी इसकी जड़ों में जाए तो प्लांट आपका हेल्थी रहेगा, लेकिन अगर इसके ऊपर पानी डलता है तो इसमें फंगस की वजह से ये ख़राब होने लग जाता है। यहाँ पर हमने मिट्टी तैयार की है। तो देखिए, कटिंग तैयार करने के लिए मिट्टी काफ़ी आपकी वेल ड्रेन रहनी चाहिए ताकि कटिंग के अंदर पानी ना रुके। अगर कटिंग के अंदर पानी रुकता है तो कटिंग आपकी धीरे धीरे अंदर से गलना स्टार्ट हो जाती है। ड्रेनेज होल पोट में अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने फोर्टी परसेंट सैंड लिया है, फोर्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट लिया है और उसमें हमने ट्वेंटी परसेंट नीम खली ऐड की है, क्योंकि बरसात का सीज़न है और नीम खली हमारे प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी करती है और फंगस भी नहीं लगने देती है। तो आप नीम खली इस टाइम पर ज़रूर से ऐड करें। कोकोपीट में आप अभी कटिंग मत लगाइए और अगर लगाओगे तो फिर बारिश में मत रखिए। तो कोकोपीट के अंदर पानी बहुत देर तक होल्ड रहता है। तो चलिए अपने इन्हीं सभी प्लांट से कुछ कटिंग ले लेते हैं। गुड़हल की भी हमने कटिंग ले लेनी है और जितने भी प्लांट की आप कटिंग ग्रो करना चाहते हो एक साथ में ही ले सकते हो, क्योंकि होगा क्या, प्लांट जैसे एक जगह रखे रहते हैं ग्रुप में तो एक दूसरे का उनको मॉइस्चर मिलता रहता है, तो इस वजह से उनकी ग्रोथ अच्छी रहती है। अगर हम एक सिंगल सिंगल प्लांट रख देते हैं तो वो बहुत जल्दी ख़राब भी होता है, उसकी पत्तियां भी सूखती हैं और इतना अच्छा न्यूट्रिशन उसको नहीं मिल पाता है। तो इसी तरीके से कटिंग का भी है, एक पोट में आप तीन से चार कटिंग लगाओगे तो बहुत जल्दी आपको रिजल्ट देखने को मिलता है और सिंगल एक कटिंग लगाते हो तो वो जल्दी से ख़राब भी हो जाती है और ग्रो भी नहीं कर पाती है। तो मैं हमेशा देखिए ऐसे ही करती हूँ, एक पोट में कई सारी कटिंग लगाती हूँ और तब मुझे लगता है कि मेरी कटिंग अच्छे से सक्सेसफुल हो गई है, न्यू पत्तियाँ निकल गई हैं, तो फिर हम उनको धीरे-धीरे दूसरे पोट में शिफ्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने यहाँ पर चंपा की कटिंग ली है। चंपा काफ़ी हार्डी प्लांट होता है और इसकी कटिंग बहुत जल्दी तैयार होती है। कलर भी आपको फूलों के बहुत सारे मिलते हैं, वाइट, पिंक और येलो कलर भी मिलता है। यहाँ पर हमने टेक्सास सेज की कटिंग ली है। मधु कामिनी जो प्लांट होता है, इसके फूलों की खुशबू बहुत अच्छी होती है। ऊपर से कुछ टिप आपको ले लेने हैं। तो मधु कामिनी के कुछ प्लांट की कटिंग हमने ली है। यहाँ पर गुड़हल के प्लांट की बहुत सारी कटिंग ली है। आपको ध्यान रखना है, कटिंग के नीचे की साइड की सभी पत्तियाँ आपको उतार देनी है। अगर ये पत्तियाँ मिट्टी में जाती हैं तो मिट्टी में कई बार फंगस लगने के चांस रहते हैं। हमने ड्रेसिना प्लांट की भी कटिंग ली है और कटिंग कट करते टाइम आपको ध्यान रखना है कि नीचे की साइड से थोड़ा तिरछा कट होना चाहिए। आप मेरी सभी कटिंग देख सकते हो, बिल्कुल भी गोल नहीं है। यहाँ पर हमने बुगनविलिया की कुछ कटिंग ली है। बुगनविलिया भी काफ़ी हार्डी प्लांट होता है और कटिंग से इजी तैयार होता है। फूलों के कलर बहुत सारे आपको मिलते हैं। करी पत्ता की भी हमने कटिंग ली है। करी पत्ता के ऊपर बीज भी बनता है तो आप उसे बीज से भी तैयार कर सकते हो। उसके बाद हमने चांदनी के प्लांट की कटिंग ली है और चांदनी के प्लांट मेरे पास दोनों हैं, डबल पेटल में भी है और सिंगल पेटल में भी है, तो मैंने दोनों प्लांट से ही कटिंग ले लेनी है। उसके बाद हमने कुछ पॉट तैयार किए हैं। नीचे की साइड ड्रेनेज होल बहुत अच्छा है ताकि एक्स्ट्रा पानी तुरंत से निकल जाए। मिट्टी इन पॉट में भर ली है, पानी डाल दीजिए ताकि सूखी मिट्टी में आपको कटिंग लगानी ना पड़े। सूखी मिट्टी में कटिंग इधर उधर हिलती रहती है, मॉइस्चर रहेगा अगर मिट्टी में तो कटिंग आपकी बहुत जल्दी से मिट्टी को पकड़ती है। तो देखिए हमने सभी में पानी डाल देना है। और हाँ, कटिंग लगाने के बाद हमेशा सुबह की सिर्फ आधा घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रखा करें और मॉइस्चर बना कर रखिए। आपको बिल्कुल भी उसको सूखने नहीं देना है। बारिश का पानी इकट्ठा करिए और कटिंग में थोड़ा-थोड़ा डालते रहिए। यहाँ पर हमने एलोवेरा का टुकड़ा लिया है और नीचे की साइड कटिंग पर आपको अच्छे से जेल लगा देना है। एलोवेरा कटिंग को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपके पास रूटिंग हार्मोन है तो आप रूटिंग हार्मोन भी ले सकते हो, अदरवाइज़ आपके पास अगर एलोवेरा रूटिंग हार्मोन कुछ भी नहीं है तो आप क्या करें कि हल्दी ले लें और हल्दी को प्लांट के नीचे की साइड, मतलब कटिंग पर नीचे की साइड आपको लगाना है और इस तरीके से लगा देना है। हमने चंपा की कटिंग सिर्फ एक ही एक पोट में लगाई है क्योंकि ये ख़राब नहीं होगी, जल्दी से ग्रो कर जाती है और पोट भी हमारा ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो देखिए सारी कटिंग हमारी लगकर तैयार हो चुकी है। और जो छोटे-छोटे प्लांट होते हैं जैसे कि चांदनी हो गया, विंका हो गया, टेक्सास सेज हो गया, इन सभी प्लांट की हमने एक पोट में चार से पाँच पाँच कटिंग लगाई है, आप देख सकते हो। और जब भी कटिंग के ऊपर न्यू पत्ती निकलना स्टार्ट हो जाती है, उसकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है, तो आपको तुरंत से पता चल जाता है कि कटिंग आपकी सक्सेसफुल हो चुकी है। इसी तरीके से बहुत सारे इंडोर प्लांट भी होते हैं जिनकी रिपोर्टिंग वगैरह, कटिंग वगैरह अगर आप करना चाहते हो तो अभी फ़िलहाल कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया सा मौसम चल रहा है बरसात का, इस टाइम पर प्लांट ख़राब होने के बहुत कम चांस रहते हैं। तो देखिए, हमने सभी कटिंग को लगाकर उनमें अच्छे से पानी डालकर शेड में रख देना है और कम से कम वन वीक तक सिर्फ आधा घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रखें और उसके बाद दो से तीन घंटे की धूप मिल जाए ऐसी जगह पर शिफ्ट कर सकते हो। अगर टोटल छाया में ही रखोगे तो होगा क्या, आपकी कटिंग की बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं बन पाएगी। पानी आपको धीरे धीरे डालना है, किसी छोटी चीज़ से ही पानी डालना है। अगर पाइप की हेल्प से तुरंत फुवारा बनाकर पानी डालोगे तो कटिंग ग्रो नहीं कर पाती है, वो अपनी जगह से हिल जाती है और जितना ज़्यादा हिलाते हो उतना ही कटिंग ग्रो करने में टाइम लगाती हैं। अगर आप चाहो तो, क्योंकि अभी मौसम अच्छा है तो हमें पोलोथीन इन पर लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप धूप में या फिर अदर मौसम में जैसे कि जून हो गया, अप्रैल हो गया, उस टाइम पर कटिंग ग्रो कर रहे हो तो आप पोट के ऊपर एक पोलोथीन से इसको कवर भी कर सकते हो। पोलोथीन के अंदर मॉइस्चर बना रहता है। टिकोमा जो प्लांट होते हैं इनकी वाइन भी होती हैं, प्लांट भी होते हैं, तो आप इनको भी अभी कटिंग से तैयार कर सकते हो। तो मैंने देखिए कुछ इस तरीके से अपने टिकोमा की वाइन जो है इसको ग्रो किया हुआ है, क्योंकि फैलाने की जगह नहीं थी तो मैंने एक पोट से दूसरे पोट में इसको शिफ्ट किया है और बहुत ही अच्छे से ये ग्रो कर गई है और गुच्छों में फूल आते हैं। मैंने क्या किया, जिस पोट में हमारे ये प्लांट लगा था उसी पोट में लगा रहने दिया और उसके पास दूसरा पोट रख के मिट्टी में इसकी एक ब्रांच को दबा दिया, वहीं से इसकी रूट्स निकल आई और मेरा न्यू प्लांट तैयार हो गया। तो आप टिकोमा प्लांट को भी अभी तैयार कर सकते हो। देखिए नर्सरी में प्लांट बहुत महंगे महंगे मिलते हैं और महंगे मिलते हैं तो आप क्या करें कि ख़राब होने से पहले अपने प्लांट की कई सारी कटिंग लगा कर रखें, ताकि आपका अगर मेन प्लांट ख़राब होने लग रहा है तो आपके पास दूसरा प्लांट तैयार हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।